मैं हूँ राहुल राज, स्वागत है आपका हमारे चैनल Studynow पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करें और घंटी के बटन को दबाना ना भूलें। आज है 12 September 2018। 12 September 2018 से Currentaffairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करते, करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन होगा, हाल ही में यूएस ओपन पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? आंसर होगा नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ज्वाइंट रूप से विमल ग्रैंड स्लैम जीतने वाले तीसरे पायदान पे पहुंच गए हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, हाल ही में आई I F, हाल ही में आई ए एफ कॉन्टिनेंटल कप में पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा उड़पिंदर सिंह। कल भी मैंने इस वीडियो को डाला था, लेकिन हमें ऐसा लगा कि ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट बन सकता है क्योंकि ये पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं कॉन्टिनेंटल कप में, इसलिए हमने फिर से इसको इस वीडियो में डाल दिया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, हाल ही में Meryl Streep award for excellent किसे प्राप्त हुआ है? आंसर होगा ऐश्वर्या राय। ये एक अभिनेत्री हैं और ये पुरस्कार यूएसए द्वारा दिया जाता है। हाल ही में दुलीप ट्रॉफी किसने जीता है? तो हाल ही में दुलीप ट्रॉफी जीता है ब्लू इंडिया ने रेड इंडिया को हराकर। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, हाल ही में मोबिलाइज योर सिटी पर एक कार्यान्वयन, ठीक है, फिर से देखते हैं, हाल ही में मोबिलाइज योर सिटी पर एक कार्यान्वयन समझौते पर भारत ने किस देश के साथ हस्ताक्षर किए हैं? आंसर होगा फ्रांस। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, हाल ही में किस बीमारी का इलाज प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत करने का निर्णय लिया गया है? आंसर होगा चाइल्ड कैंसर या चाइल्डहुड कैंसर, जो कि बचपन से हुआ होता है। अब बताते चले आपको इस योजना के बारे में। आरोग्य योजना को ही हम एक और नाम से जानते हैं, उसके बारे में अगर आपको पता हो तो हमें कमेंट कीजिए, अगले वीडियो में हम इसके बारे में ज़रूर डिस्कस करेंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, हाल ही में डायल 1076 सेवा किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया है? आंसर होगा दिल्ली। हाल ही में डायल 1076 सेवा दिल्ली सरकार ने शुरू किया है। अगला क्वेश्चन होगा, हाल ही में किस देश ने बिम्स्टेक सैन्य अभ्यास में शामिल होने के लिए निर्णय लिया है? आंसर होगा नेपाल। अभी नेपाल ने बिम्स्टेक से अपना पैर पीछे खींच लिया है और बिम्स्टेक में वो नहीं शामिल होने वाला है। यहाँ पे ये आ, कुछ दिक्कत हो गई थी तो ये बिम्स्टेक में शामिल होने वाला नहीं है नेपाल। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, हाल ही में स्टार्टअप इंडिया तेलंगाना यात्रा कब शुरू होगी? आंसर होगा 15 सितंबर। हाल ही में स्टार्टअप इंडिया तेलंगाना यात्रा 15 सितंबर से शुरू होगी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में RADMS को अपनाने वाला तीसरा राज्य कौन सा है? जम्मू कश्मीर। तो RADMS को अपनाने वाला तीसरा राज्य है जम्मू कश्मीर। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, हाल ही में विश्व आत्महत्या दिवस, विश्व आत्महत्या दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 10 सितंबर। विश्व आत्महत्या दिवस हर वर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन होगा, हाल ही में सबसे बड़े युद्धाभ्यास का आयोजन करने का निर्णय किसने लिया है? हाल ही में विश्व का सबसे बड़ा युद्ध अभ्यास करने का आयोजन किसने लिया है? रूस ने। हाल ही में युद्ध अभ्यास होने वाला है जो कि सबसे बड़ा युद्ध अभ्यास माना जा रहा है। इसमें इसका आयोजन करने का निर्णय लिया है रूस ने। चीन की प्रसिद्ध ई कॉमर्स कंपनी अलीबाबा का नाम नाम नया नया अलीबाबा का नया चेयरमैन। चीन की प्रसिद्ध ई कॉमर्स कंपनी अलीबाबा का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? आंसर होगा डेनियल झांग। आपको पता होगा कि अलीबाबा के को फाउंडर कौन है और जो है अभी एक्चुअली में उन्होंने अपना इस इस्तीफा देने का, उन्होंने अब सेवानिवृत्ति यानी कि संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। तो आप हमें बताएंगे कि अली बाबा के को फाउंडर अभी तक कौन थे, ये हमें आप कमेंट में ज़रूर बताइए। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। हाल ही में खबरों में रहे उपन्यास the rule breaker के लेखक कौन है? आंसर होगा प्रीति सिनाई। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, हाल ही में आरबीआई ने कितने बैंकों पर आरबीआई ने कितने बैंकों पर धोखाधड़ी वर्गीकरण और रिपोर्टिंग के निर्देशों का पालन न करने के कारण कुल तीन करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो कुल तीन करोड़ का जुर्माना लगाया है तीन बैंकों पर। सभी बैंकों पर एक एक करोड़ का जुर्माना लगा है, जिसमें से एक आपका यूनियन बैंक ऑफ इंडिया भी शामिल है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, पूरे देश में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को कब लॉन्च किया जाएगा? पूरे देश में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को 25 सितंबर को लॉन्च किया जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, निम्न में से किसे मरणोपरांत प्रतिष्ठित एमी पुरस्कार से नवाजा जाने की घोषणा की है? तो एंथनी बॉर्डेन। आंसर होगा एंथनी बॉर्डेन। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, बर्ड लाइफ के नए अध्यक्ष के अनुसार, बर्ड लाइफ के नए अध्यक्ष के अनुसार पक्षी प्रजाति को विलुप्त घोषित किया गया है, यानी कि कितने पक्षी के प्रजाति को, कितने पक्षी के प्रजाति को विलुप्त घोषित किया गया है? आंसर होगा आठ। यानी कि अब जो ये आठ प्रजाति हैं अब ये विलुप्त हो गई हैं, इनकी घोषणा की है बर्ड लाइफ के अध्ययन के अनुसार। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन होगा, किस बैंक ने जीएसटी रिटर्न्स के आधार पर एएसएमई के लिए एक नई ओवरड्राफ्ट सुविधा की घोषणा की है? आंसर होगा आईसीआईसीआई। किस बैंक ने जीएसटी रिटर्न के आधार पर एमएसएमई की नए ओवरड्राफ्ट की घोषणा की है? तो ये आईसीआईसीआई है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। यूएस ओपन मिश्रित युगल खिताब 2018 किसने जीता है? आंसर होगा जेमी मुरे।
तो दोस्तों बस यही थे आज के अपडेट। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ाना ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, शेयर करते रहिए और पढ़ते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।